नमस्कार दोस्त। स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पे। दोस्त। आज मैं आपके लिए जो वशीकरन लेके आई हूँ वो इतना सरल और इतना प्रचंड है कि आप सोचेंगे कि सर्फ ऐसे भी वशीकरन हो सकता है। इतना सरल बिना किसी सामगरी से सर्फ एक मंत्र के माधियन से। तो सोचेंगे वो मंत्र कितना प्रचंड होगा। जो सर्फ अपने आप में इतना प्रचंड है कि सर्फ जब आप उसका सिम्रन करेंगे, उस मंत्र का जाप करेंगे तो सामने वाला व्यक्ति आपका हो जाएगा कभी सोचा है आपने कि ऐसा भी हो सकता है बिना किसी सामगरी से क्योंकि सब कहते हैं वशीकरन बिना सामगरी के संभव नहीं है लेकिन हम आपके लिए ऐसे प्रचंड वशीकरन लेके आते हैं जो बिना सामगरी के हो सकते हैं क्योंकि हमारी कई माताएं बहने, कई पुरुष, कई भाई ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हम कोई सामगरी एक अत्वित नहीं कर सकते या माताय कहती हैं कि हम कहीं बाहर नहीं जा सकते लेकिन हमें वशीकरण की अवशक्ता है क्योंकि हमारे घर की जो इस्तिती है वो बिगड़ गई है और हमें उस इस्तिरी को सुधानने के लिए एक वशीकरण की अवशक्ता है इसके बिना हमारे घर की इस्तिती सुधान नहीं सकती क्योंकि बहुत बुरा लगता है जब अपने दूर हो जाते हैं घरवे तो साथ रहते हैं लेकिन दिलों में दूरियां बहुत जादा बढ़ जाती हैं जी हां अगर इनी दूरियों को आप कम करना चाहते हैं या आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो एपनी प्रेमिका से बहुत प्यार करते हैं लेकिन आपकी प्रेमिका किसी और की तरफ आकर्शित हो रही हैं और आप नहीं चाहते कि वो किसी और से बात भी करें वो ताउम्र आपकी होकर रहें या प्रेमिका ऐसा नहीं चाहती अपने प्रेमिक के लिए तो ये वशीकरण जो है इन सभी के लिए प्र बाल सोच समझ कर इस विधी को अपनाईएगा मैं आपसे बार-बार ये कहूंगी और वशीकरण का एक सबसे पहला नियम है कि जब आप वशीकरण कर रहे हों तो कोई आपको देखे ना कोई व्यक्ति आपके आसपास ना हो आप अकेले हो एक ऐसे इस्थान पर हो जहाँ आप अकेले हो एक आगश्ट हो तभी आप जो है इस विधी को कर पाएंगे इस विधी का सर पून रूप से हो पाएगा तो आई ये समय ना बरबात करते हुए मैं आपको बताती हूँ कि धीको करना है और करना कैसे हैं आई ये बताते हैं आप स्नान करके साफ स्वच्छ वस्त पहन कर इस दिन सोने जाए और सोने जाने से पहले जब आप अपने बेड़ पर अपने गर्दे पर जहां भी आप सोते हैं वहां पर बैठेंगे तो इस तरहां आसन लगा कर एक पर और उसके बाद आपको इस मंत्र का 21 बाव जाप करना है जैसे ही आप इस मंत्र का जाप करेंगे उसके बाद आप सो जाएंगे सुभा जब आप उठेंगे तो आप देखेंगे कि वो व्यक्ति किस तरह पागल हो रहा है आपसे बात करने के लिए किस तरह सिर्फ और सिर्फ आ कोई माता है तो उनका बेटा सिर्फ उनकी आघ्या मानगा किसी और की नहीं सुनेगा अगर कोई पतनी है तो उसका पती इस तरहां उसके असपास घूमेगा कि बस उसके सिवात दुनिया में कोई और ही नहीं अगर आप चाहते हैं ऐसा तो इस मन्त्र को ध्यान पूर्वक सु एक बार और मंत्र बताती हैं ध्यान से सुनिएगा ओम नमो भगवतेत प्रिलोक चन मम वश्यम करू करू स्वाहा इस मंत्र का 21 बावजाप करना है व्यक्ति का नाम लेना है भात बहुत ध्यान से सुनिएगा कि हिवदय पे हाथ रख कर ये पूरी विधी करनी है कोई आपको देखे रहा इस बात का भी ध्यान करना है और ये मंत्र आपको साथ दिन तक करना है और तीन दिन के अंदर अंदर वो सदस से आपके वश में हो जाएगा लेकिन विधी को पूरा जरूर कीज़ेगा अगर वश्यकरन समझने में कोई समस्या आ रही है तो आप स्क्रिन पर य करेंगी और आपके जीवन में खुश्या ले आएंगी नमस्कार